हेलो दोस्तों मेरा नामे क्योल आर आप देख रहे है क्योल टेक और आज हम देखेंगे कि हम रिमोट एक्सेस के जरिये एक लेप्टप का पूरा कंट्रोल दूसरे लेप्टप में कैसे ले सकते और हम उसके फाइल्स को भी कॉपी कर सकते तो आईए चलिए देखते देखें यह मेरा लेप्टप वन है जिसका पूरा कंट्रोल हम लेंगे लेप्टप टू में तो सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको वाइफाई से कनेक्ट हो जाना है वाइफाई से कनेक्ट हो जाने के बाद सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद यहां पर सिस्टम में जाना है सिस्टम पर क्लिक करने के बाद यहां पर सब्सक्राइख कर देना है। तो चलिए हम इसे close कर देते हैं, close करने के बाद यहाँ पर आपको cmd type करना है, command prompt के बाद कराओ में, command prompt को open होती है, आपको लिखना है ipconfig, क्योंकि हमें ip check करना है कि हमारा ip कौन सा है, ठीक है, यहाँ पर देखिए ipv4 address यहाँ पर दिखाई दे रहा है, 192.168.1.101, यह हमारा local ipa, तो आपको इसे याद रख लेना है, ठीक है, तो यह अपने देखा कि हमने laptop 1 में कैसे पूरे procedure किया, अब हम जाएंगे laptop 2 में, जहाँ पर हमें laptop 1 की पूरी files और मतलब पूरा उसका control लेना है, तो चलिए हम जाते है laptop 2 में, देखे यह हमारा laptop 2, जहाँ से हम laptop 1 को control करने वा जो पहला option इस पर click कर देना है, click करने के बाद आपको ऐसा pop-up दिखाई देगा, यहाँ पर आपको वही wifi डाल देना है, जो आपको laptop 1 में हमने ip config करके देखा था, तो ठीक है, आपका यह local ip आपने हमने डाल दिया है, और यहाँ पर हम connect पर click कर देंगे, connect पर click करने के बाद, यहाँ पर देखी मेरा नाम लिखा हुआ रहा है, क्योंकि मैं पहले एक बार कर चुका हूँ, लेकिन फीड से में करके दिखाता हूँ, यहाँ पर username में हम, मेरा जो PC का name था, वो डाल देंगे, तो यहाँ पर मैं केवल लिख देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर वो laptop का पासवर्ड डाल दूगा यहाँ पर, तो मेरा पासवर्ड में डाल दिया, और OK पर क्लिक कर देता हूँ, ठीके, और यहाँ पर Yes कर देना है, जैसा ही हम Yes पर क्लिक करेंगे, तो यह देखिए, यह पूरा laptop 1 यहाँ पर आ गया है, ठीके, यह खुला हुआ था, इसे हमें close कर देता हूँ, और मैं आपको एक sample दिखा देता हूँ, copy कर गए, तो सबसे पहले मैं अपने PC में जाता हूँ, मैं अपने D-Dry में जाता हूँ, उसके बाद, यहाँ पर देखिए, मेरे wallpaper है, तो मैं यहाँ पर wallpaper सिलेक कर देता हूँ, तो यह है पूरा interface, देखिए, अब आपक यहाँ से मैं इसे open भी कर सकता हूँ, तो मैंने open कर दिया, अब यहाँ से मैं यह car वाला जो wallpaper यहाँ से मैं copy करके आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से मैं copy किया, और मैंने laptop 2 है, वहाँ पर paste भी कर दिया, ठीक है, तो यह देखिए, यह आ गया laptop, तो इसी तरह आप कोई भी file transfer कर सकते हैं, और अगर आपको आपके office का जो laptop है, वह घर से control करना है, तो वो भी आप remote desktop के जरिये कर सकते हैं, उसके लिए आपके company का एक static IP होना चाहिए, जैसे ही हमने हमारे local IP से जो प्रोसेजर आभी देखिए, ठीक उसी तरह आपको अपने static IP का यूज़ करके, आप remote लिए उसे access कर सकते हैं, I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा, और आपको कोई भी सवाल हो तो आप प्लीज मुझे comment section में जरूर रताइए, मैं उसका जरूर reply दूँगा